Hello student, once again welcome back in my YouTube online classes. आज की क्लास में आपको पढ़ाने वाले हैं हम class-5 के our Environment की बुक को, जिसका चैप्टर आपको पढ़ा रहे हैं 12, जिसका नाम है Disaster and Safety Measures, that is आपदाएँ और उनके सुरक्षा के उपाय। ये चैप्टर हमने आपको अपनी तरफ से कंप्लीटली पढ़ाने की कोशिश की है और हमने पढ़ा दिया है। आज इसकी कराने वाले हैं इस क्लास में Exercise. देखते हैं इसकी Exercise में क्या है, आप वहां से भी कुछ समझ सकते हैं। तो ये है इस चैप्टर की Exercise, जिसमें पहला क्वेश्चन है fill in the blanks, that is खाली जगह को भरिएगा। There are types of disasters, बीच में ब्लैंक है यानी Disaster कितने प्रकार की होती है, तो आप लिखेंगे टू टाइप, यानी जो आपदाएं होती हैं वो दो प्रकार की होती है। एक होती है God gifted, that is natural होती है, जो अपने आप घटती रहती है हमारे चारों तरफ, और एक हम लोगों की गलती से होती है, यानी मैन मेड नेचुरल Disaster और मैन मेड Disaster, इस प्रकार से दो प्रकार की Disaster होती हैं। बी क्वेश्चन है पॉल्यूशन एज ए। अब पॉल्यूशन जो हमारे चारों तरफ गंदगी फैलती रहती है, जैसे वायु प्रदूषण है, जल प्रदूषण है, ध्वनि प्रदूषण है, मृदा प्रदूषण है, बहुत से प्रदूषण हमारे चारों तरफ होते रहते हैं जो पॉल्यूशन है, तो वो हम लोगों की गलती की वजह से होते हैं। तो pollution is a man made Disaster, आपको यहाँ पर मैन मेड भरना है, मैन मेड यानी प्रदूषण एक जो पॉल्यूशन है वो एक मानवीय प्रकार की आपदा है। यूज, किस चीज का use, during earthquake to exit from a building, किसी बिल्डिंग से जब आप भूकंप के दौरान बाहर निकल रहे हो तो वो ये कह रहे हैं स्टेयर का प्रयोग करें, उसमें आपसे लिफ्ट का प्रयोग करने से मना किया था। स्टेयर, सीढ़ियों का प्रयोग करते हुए किसी बिल्डिंग से आप बाहर जाएं। An overflow of water that submerge land is called, पानी का बहुत ज़्यादा हो जाना जिसकी वजह से हमारी ज़मीन पूरी उसमें डूब जाती है, तो क्या कहलाता है, फ्लड यानी बाढ़। डू नॉट प्ले विद, किन चीज़ों से नहीं खेलना चाहिए, इनफ्लेमेबल, जो ज्वलनशील चीज़ें होती हैं उनसे हमें नहीं खेलना चाहिए, इनफ्लेमेबल थिंग्स, ज्वलनशील चीज़ों से हमें नहीं खेलना चाहिए। तो ये थे फिल इन द ब्लैंक्स। अब क्वेश्चन आगे देखते हैं क्या है इसमें। What do you mean by Disaster, Disaster से आप क्या समझते हैं। तो इस चैप्टर में इसकी बहुत तरीके से पढ़ाने की कोशिश की है। जो हमारे चारों तरफ अपने आप या हम लोगों की गलती की वजह से बहुत बहुत बड़ी घटनाएं घट जाती हैं, जिससे बहुत बड़ा जान और माल का नुकसान होता है, वो ही Disaster कहलाती हैं। जैसे अर्थक्वेक है, फ्लड है, हैवी रेनफॉल है।
क्लाउड ब्रस्ट है, बादल का फट जाना है, वोल्केनो एरप्शन है, लैंड स्लाइडिंग है और थंडर है, स्ट्रॉम है, हीट स्ट्रोक है, कोल्ड वेव्स हैं, ये सब जो Disaster थी वो सब आपके नेचुरल Disaster. इसी प्रकार से कुछ मैन मेड भी हैं, जैसे एक्सप्लोशन ऑफ पॉपुलेशन है, जनसंख्या विस्फोट है, या हैवी एक्सीडेंट हो जाए रेल का या कोई दूसरी सड़क दुर्घटना हो जाए, और पॉल्यूशन है, और कोई केमिकल ट्रेजेडी हो जाए, क्राइम है, रॉयट्स हैं, ये सब जो है Disaster हैं जो मैन मेड होती हैं। तो इस प्रकार से इन्हीं सबको हम मिलाकर के Disaster कहते हैं। Name any two man made Disaster. अब यहाँ का दो कोई मैन मेड Disaster के नाम लिखिए, तो मैन मेड Disaster बहुत सी हैं। आप एक पॉल्यूशन लिख सकते हैं, क्राइम लिख सकते हैं, रॉयट लिख सकते हैं, ग्रूसम रेल एक्सीडेंट लिख सकते हैं, और पॉपुलेशन एक्सप्लोशन लिख सकते हैं, केमिकल ट्रेजेडी लिख सकते हैं, लेकिन दो पूछेंगे आप कोई भी लिखते हैं इसमें से। What is the difference between flood and drought. अब यहाँ डिफरेंस का मतलब होता है अंतर पूछा गया आपसे। फ्लड मीन्स बाढ़ में और ड्रॉट मीन्स सूखा में। तो बाढ़ और सूखा में क्या अंतर होता है? सीधी सी बात है, बाढ़ में हम पानी से परेशान हो जाते हैं और सूखा में पानी ना होने की वजह से परेशान हो जाते हैं। परेशानी दोनों जगह होती है। जब सूखा पड़ जाती है तो पानी के लिए तरसते हैं और जब बाढ़ आती है तो पानी से हम लोग परेशान हो जाते हैं। इतना पानी हमारे चारों तरफ होता है जिससे हम हर काम करने के लिए परेशान हो जाते हैं और जिसमें हमारा बहुत बड़ा नुकसान भी होता है। सूखा में भी नुकसान होता है, लेकिन सूखा में नुकसान हमारी केवल पानी पीने की समस्या और जो फसलें होती उनके लिए नुकसान होता है, लेकिन बाढ़ में बहुत से प्रकार के नुकसान हो जाते हैं। तो ये अंतर रहता है इनमें। What material are there in Disaster management kit. तो ये कह रही है Disaster मैनेजमेंट जो किट होती है उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। पिछला क्लास हमने आपको पढ़ा था, उसमें हमने दिखाया था Disaster मैनेजमेंट किट में क्या होता है। हम आपको यहाँ भी दिखाते हैं, देख सकते हैं आप खुद ही कि Disaster मैनेजमेंट किट में क्या क्या सामान होता है। तो ये है Disaster मैनेजमेंट किट। इसमें ये सब चीज़ें इतनी होती हैं जो कहीं आप अगर मान लीजिए किसी रिलीफ ग्रुप के साथ जाते हैं, सहायता ग्रुप के साथ जाते हैं, कोई लोग किसी उसमें फंसे हुए हैं किसी Disaster में, उनकी हेल्प के लिए अगर आप जाते हैं तो लगभग इनमें से बहुत सी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए और यही होती है Disaster management kit. Last question है इस Exercise का, how will you save yourself during an earthquake. Yourself माने स्वयं को, सेव मीन्स बचाएँगे, ड्यूरिंग अर्थक्वेक, अर्थक्वेक के दौरान मान लीजिए कहीं आप भूकंप में फंस गए हैं तो अपने स्वयं को आप वहां पर कैसे बचाएँगे। तो इसमें हमने आपको ये बताया था, अगर कोई मजबूत बिल्डिंग है तो आप उस बिल्डिंग के अंदर ही रहें, बाहर भागने की कोशिश ना करें और किसी टेबल या डेस्क के नीचे मजबूती से उसे पकड़ के बैठ जाएं।
और अगर बाहर निकलने की कोशिश भी कर रहे हैं तो आप स्टेयर की सहायता से यानी जीने की सहायता, सीढ़ियों की सहायता से बाहर भागें। और भाग सकते हैं तो फिर किसी ऐसी जगह पर जाके रुकें जो ओपन प्लेस हो, आसपास में कोई पेड़ या बिल्डिंग नहीं होनी चाहिए। और अगर आप किसी कमज़ोर बिल्डिंग में तो किसी भी सूरत से आप उसमें से बाहर निकलने की कोशिश करें। और नहीं भी निकल पा रहे हैं तो आपके पास एक वही चारा है कि आप किसी डेस्क या टेबल का सहारा लें और उसके नीचे बैठ जाएं मजबूती से उसे पकड़ के, तो हो सकता है कि आप बच सकते हैं। तो इस तरीके से हम वहाँ पर स्वयं को बचा सकते हैं। इसमें एक प्रोजेक्ट वर्क भी है, आप उसे भी देख सकते हैं। Make a disaster management kit to deal with different kind of disaster. इसमें यह कहा गया कि आप अपनी स्वयं की एक मैनेजमेंट, Disaster मैनेजमेंट किट बनाइएगा जो आपके विभिन्न प्रकार के Disaster में काम आए। तो ये आपके लिए प्रोजेक्ट वर्क है। तो इस क्लास में हमने आपकी Exercise भी Chapter 12 की करवा दी है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा और Chapter 12 इसी के साथ कंप्लीटली फिनिश हो जाता है। दैट्स ऑल। जय हिंद, जय भारत।